डर से पूछे गए एक सवाल ने बनाया दोनी को स्टार बताया था फितनीज कराज महिंदर सिंग दोनी साथ जलाई को 36 साल के हो जाएंगे साल 2016 में एक बार दोनी वारानासी में बच्चों के बीच पहुंचे थे जहां वे 40 मिनट तक उनके टीचर बने थे इस दोरान बच्चों के पूछे गए सवाल में उन्होंने अपनी सकसेस का मंत्र बताया था इस दोरान उन्होंने अपनी फितनीज कराज भी बच्चों को बताया था स्कूल में शशांक नाम के एक बच्चे ने दोनी से उनकी सकसेस कराज पूछा था जिसके जवाब में दोनी ने बताया था कि दसवां के फाइनल एक जाम के दौड़ान ही उनके स्कूल में मैच था एक जाम के बीच में एक पेपर के दो दिन बाद होने वाले एक मैच में वे खेलना चाहते थे फिर उन्होंने अपने पिता से डरते हुए पूछा था कि एक जाम के समय क्रिकेट खेलने जा सकता हूं। पापा ने कहा था बेटा अगर साल भर पढ़े हो तो खेलने जाओ। कोई दो दिन की पढ़ाई से परीक्षा पास नहीं कर सकता। पापा ने उस समय बताया था कि पढ़ाई के साथ खेल जरूरी है। इसके था कि वे सही समय पर कम पलीड डाइट लेते हैं। अच्छे कोट से सलाह के साथ स्ट्रेस से दूर भी रहते हैं जो स्पोर्ट्स के लिए जरूरी होता है। उन्होंने बताया था कि अगर 6 घंटे पढ़ाई करते हैं तो फिपनेस के लिए एक घंटे कोई भी गेम जरूरी क्रिकेट में प्लानिंग आवशक है। जब तक चालेज को एकसेप्ट करने की आदत नहीं बनेगी, सफलता कैसे मिलेगी। टाइम मैनेजमेंट के लिए बच्चों को दिये थे टिप्स। टाइम मैनेजमेंट से संबंधित एक सवाल पर दोनी ने बच्चों को बताया था क कि लाइफ में टाइम मैनेजमेंट सकसेस के लिए इंपोर्टेंट है अगर आप सुबह खेलते हैं तो स्कूल जाना और पढ़ाई करना भी जरूरी है खेल के साथ पढ़ाई की जा सकती है उन्होंने बताया था कि गार्जियन को ध्यान देना होगा कि बच्चे के पढ़ाई और खेलने की टाइमिंग क्या रखें तभी बालेंस बनता है खेलने से स्ट्रेस कम होता है आपका पढ़ाई में मन लगेगा फिजिकली फिटनेस के लिए जरूरी नहीं कि आप घंटों खेलते रहें जरूरत है टाइमिंग से इट करने की जिंदगी में सोच हमेशा पॉज झाल झाल